शंकराचार्य अविमुक्तेश्वुरा नंद पर विवादित बयान देकर बद्री किदार मंदिर समिती के अधर्ष सवालू के घेरी में आ गये हैं सवाल हिंदुत्व को लेकर बीजेपी की सोच पर भी उठने लग गये हैं कॉंग्रिस ने शंकराचार के बयान को अपमान बताती हुए माफी की मांग की है देखे रिपोर्ट जोतिर्मट पीट के शंकराचारे स्वामी अविमुक्तेश्वा नंद ने केदारनाथ सोना चोरी का मुद्दा उठाया तो आरोपो को गलत बताने की बाद बदरी के दार मंदिर समिती का द्यक्ष अजेंदर अजे ने कही पर मसला सिर्फ इतना भर नहीं है अजेंदर अजे ने स्वामी अविमुक्तेश्वा नंद के शंकराचारे होने पर ही सवाल उठा दिया और कहा कि अविमुक्तेश्वा नंद शंकराचारे है या नहीं इस बहस में वो पढ़ना नहीं चाते बीजेपी नेता अजेंदर अजे ने तो यहां तक कह दिया कि शंकराचारे नेताओं से ज़दा प्रेस कॉन्फेंस करते हैं कॉंग्रेस का एजंडा आगे बढ़ाते हैं सोना, शिव, सनातन, शंकराचारे से जुड़ात और सियासत ने जोर पकड़ लिया पूरु मुक्यमंत्री हरिश रावत ने कहा कि शंकराचारे के मामलों में ऐसी बातें अपमांजनगे तो अजेंद राजे ने फिर कहा कि संद का सम्मान है पर किसी एजंट का नहीं जो उत्राखन को बननाम कर रहे है धर्द तो वहीं जहां दिल होगा वहीं तो दर्द भी होगा तो सभाइद तो पर संकराचारी जी उसमें कुछ कहेंगे इदी उन्होंने जो कुछ कहा है। वो भाजपा को या भाजपा की किसी व्यक्ति को ना पसंद है कोई बड़ा सरल सा मामला है कि उनको कॉंग्रिस का एजेंट बना पता दो। पद्री केदार मंदिर समितियो और बीजे पी सोनाचो री में अब शंक्राचारी से सबूत मांग रही है लेकिन शंक्राचारी को कॉंग्रेस का एजन्ट बताने को कॉंग्रेस धर्म का अपमान बता रही है देरदून से न्यूज एटिन के लिए दिपांकर भट की रिपोर्ट और इस बीच एक बड़ी खबर बदरी केदार मंदिर समिती के अध्यक्ष के बयान के बाद जोतिर मटकी CEO CPU पाफ ध्याय का भी बयान सामने आया उन्होंने मांग की है कि केदारनात में सोना गायब होने की CBI जाच की जाए बद्री के दार मंदिर समिती के अधक्ष अजेंद्र अजय पर करप्शन के आरुप लगाए गए हैं और कहा है कि शिकास तरुचनिक होनी चाखे उन्होंने सवाल किया कि मंदिर के गर्ब ग्रे की फोटो कैसे वारेल हो गई जबकि वहाँ पर फोटोग्राफी बैन है शंक्राचार को कॉंग्रेस का एजेंट कहने पर जोतिर मट के CEO, CPO बाध्या ने कहा कि मंदिर समिती के अधक्ष सयमित भाषा का अस्तमाल करें और किसके खिला बयानबाजी कर रहे हैं यह पता होना चाहिए और वहीं जोशी मट के चाही गाउं के सीता मंदिर में धरा रहा गई है जिसमें मंदिर को खत्रा बना हुआ है लगतार हो रही बारिश से मंदिर का गुम्मट तूटने के कगार पर है मंदिर के पुजारी ने मंदिर के शतिग्रस होने के सूचना बदरी के तार मंदिर समयती को दे दी है बतादी के उत्तराखण में चाई गाउ में सीता का एक मात्र मंदिर है जहां 12 महीने तक सीता माता की पूजा की जाती है